मेथी दाने में केवल एक चम्मच इस चीज़ को डालकर बालों में लगा लो। अगर आपके बाल दस गुना ना बढ़ गए तो फिर कहना, पूरे इंटरनेट पर कोई नहीं बताएगा ये तरीका, क्योंकि ये बहुत ही सीक्रेट तरीका है। 99 परसेंट लोग जानते ही नहीं इसके बारे में, लेकिन आज आप जरूर जान लें, अगर सच में चाहिए लंबे घने बाल तो। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए मेथी दाने। जी हाँ, मेथी दाने के बीज आपको चाहिए बालों पर यूज करने के लिए। आपने बहुत सारे नुस्खे देखे होंगे, बहुत सारे नुस्खे ट्राई किए होंगे, लेकिन अगर आप मेथी दाने का ये नुस्खा अपने बालों पर यूज करती हैं तो आपके बालों की लेंथ बहुत ही अच्छी होगी, बाल झड़ने बंद होंगे, बालों की लंबाई बढ़ेगी। साथ ही साथ अगर आपके बाल पतले हैं तो आपके बाल तेज़ी से घने होंगे, क्योंकि इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती हैं जिनसे बालों पर अगर किसी प्रकार का फंगल इन्फेक्शन होता है जिसके वजह से बाल नहीं बढ़ रहे हैं, बाल पतले हैं, घने नहीं हो रहे हैं, तो ऐसी सभी समस्याओं को दूर करने के लिए मेथी दाना बहुत ही उपयोगी है। केवल एक चम्मच मेथी दाने को आपको लेना है अपने बालों पर यूज करने के लिए। इसे आपको एक कटोरी में रख लेना है और उसके बाद इस कटोरी में आपको कम से कम एक गिलास पानी ऐड कर लेना है। दोस्तों, पानी हम ऐड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो मेथी दाने के न्यूट्रिएंट्स हैं उन्हें आपको निकालना है, उन्हें आपको यूज करना है अपने बालों पर। तो इसके लिए ज़रूरी है कि कोई एक सपोर्ट चाहिए जिससे आपको आसानी हो इसके न्यूट्रिएंट्स को निकालने के लिए। तो हम यूज कर रहे हैं पानी को बालों पर, आप इसे अच्छे से लगा भी पाएंगी। इसे आपको एक बर्तन में डाल लेना है दोस्तों, और इसके जो न्यूट्रिएंट्स है उसे निकालने के लिए इसे आपको रखना है गर्म होने के लिए। जब यह अच्छे से उबल जाएगा तभी इसके न्यूट्रिएंट्स आसानी से हो निकल पाएंगे। जब तक ये उबलता है तब तक हम आगे की, की तैयारी कर लेते हैं। जी हाँ, आगे का हम तब तक नुस्खा बना लेते हैं जब तक कि न्यूट्रिएंट्स मेथी के दाने से निकल जाते हैं। जब तक कि पानी उबल जाता है तब तक हम आगे का नुस्खा रेडी कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए अरंडी का तेल। जी हाँ दोस्तों, ये ऑयल थोड़ा सा चिपचिपा होता है, बालों पर इसे लगाने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, इसलिए हमें किसी न किसी चीज़ के साथ इसे ऐड कर कर बालों पर यूज करना चाहिए। तो आज हम यूज करने वाले हैं मेथी दाने का, लेकिन तरीके से आपको यूज करना है। जैसे जैसे आगे वीडियो में हम बताएंगे उसी तरीके से आपको बालों पर कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी के तेल को लगाना है। बहुत से लोग कमेंट में पूछते हैं कि सर ये ऑयल कहाँ मिलेगा। आपको बता दें कि मेडिकल शॉप पे आसानी से अरंडी के तेल के आप परचेज कर सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको कैस्टर ऑयल को केवल एक चम्मच लेना है। एक चम्मच कैस्टर ऑयल को लेकर आपको इसे एक कटोरी में निकाल लेना है। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो बालों पर आपके एक सुरक्षा आवरण बनाते हैं, जिससे आपके बालों पर किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो।
थोड़ा सा आपको चम्मच से इसे फेंट लेना है ताकि ये ऑयल थोड़ा सा पतला हो जाए और बालों पर लगाने में आसानी हो। दोस्तों, अगर आपके बालों में दो मुँहे होने की समस्या है या फिर बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, बाल लंबे घने नहीं हो रहे हैं, या फिर आपके बालों की लंबाई नहीं बढ़ रही है, आपके बाल पतले हैं, घने नहीं हो रहे हैं, तो इन सभी समस्याओं में कैस्टर ऑयल बहुत ही अच्छे से काम करता है। कैस्टर ऑयल बहुत ही तेज़ी से काम करता है। आप इसका यूज जब बालों पर करेंगे तो विश्वास मानिए बालों की लेंथ बहुत ही अच्छी होने वाली है बालों पर जब आप इसे लगाएंगे तो। अब आपको करना है ये कि कटोरी पर आपको चाय छन्नी लगाकर जो हमने मेथी दाने रखा था उबलने के लिए, वो अच्छे से जब तक उबल चुका होगा तो उसे आपको चाय छन्नी से छान लेनी है कैस्टर ऑयल में। जी हाँ, जो हमने कैस्टर ऑयल डाल रखा था उसमें आपको इसे डालकर छान लेना है और चम्मच से अच्छे से मिला लेना है। चम्मच से आपको मिलाएंगे जब आप, तभी आपके बालों पे अच्छे से काम करेगा। थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, चम्मच से आप मिला लीजिएगा, फिर अपने बालों पर यूज करिएगा। सप्ताह में आपको दो दिन इस नुस्खे का यूज करना है। नहाने से पहले अपने बालों को आप शैम्पू कर लीजिए, फिर जब बाल आपके गीले रहें तभी आपको अपने बालों को इस पानी से धुल लेना है और उसके बाद कम से कम पाँच मिनट बालों को ऐसे ही रहने दीजिए। उसके बाद आप नॉर्मल शैम्पू से अपने बालों को वॉश कर लीजिएगा। फिर नेक्स्ट आपको अगले दिन शैम्पू का यूज करना है। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें।